शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें किशन चाद किशन चाद किशन चाद किशन चाद आओ कैसे लाए यह रहा तुमारा कसेट तुमारी ज्योती कैसे फेंको लो तको अपनी ज्योती ये क्या? ये तो पुटला है पुटला नहीं तो असली जियोदी तुमारे आवारे कर दूगा है मुझे क्या इतना पर रुकू समझते हो मैं क्या ये नहीं जानता है एक कैसर्ड के हजारो डुपिकेर्ड कैसर्ड बनाये जा सकते है किशिन चंद तुम आग से खेल रहे हो चल जाओगे वा हमारी बाते हम ही से अरे बर्खुरदार हम यहाँ आग में जलने के लिए नहीं आए बलके आग को बुजाने के लिए हमने तुम्हे इस मिल में इस लिए बुलाया है ताकि हम तुम्हारी लाश को इसी मिल के अंदर कर दो, कर दो, कर दो! कर दो, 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 क सर्व मंगल मंगले सरवार्थ साजी के शरण्ये त्रयंब के गवरी नारायनी नमस्तुते शरण्ये त्रयंब के गवरी नारायनी नमस्तुते शरण्ये त्रयंब के गवरी नमस्तुते के गवरी नमस्तुते कि लिंडन धरन फेंडन ते और मता सaces चीड़ाए. कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो बहुद है कर दो कर दो कर दो मंगलम सिद्धी दिनायका मंगलम भगवान विष्णू मंगलम गरड़जा मंगलम कुण्री का दिनायका दोस्तों बभवान की पूजा से हम स्वरक तो पा सकते हैं लेकिन अलेक्शन नहीं जीच सकते हैं आप जन्ता जनारदन के पास जाएए और धुवाधार परचार कीजिए और जिस तरह भवान को कीटनों से रिजाते हैं बिल्कुल उसी तरह जंता को अपने भाशनों से मनाईए और अगर नहीं माने तो दावल का परशाद चड़ाईए नोटों से उनकी आर्थी कीजिए और फिर देखिए कि एलेक्शन में हमारी कितनी शांदार जीत होती है किशंचंजी हम कुछ भी कर लें वार्ड नमबर ग्यारा हनुमान चौक का अलाका हम नहीं जीज सकते हैं नहीं सरफ बिवाकूफों की डिक्शनरी में लिखा होता है बक्ति परशाद तेड़ी ये ठीक कह रहे हैं वो एरिया सुराज पार्टी का गर है वहां के लोग उसी पार्टी को वोड़ देंगे सेजा बेटे जहां लालत की राजनिती नहीं चलती वहां आतंग की रन निती चलानी पड़ती है सगराम जी उस इलाके में इतना आतंग ठेलादो के लोगों को लगे कि अगर उन्होंने सुराज पार्टी का नाम भी लिया तो उनकी जबान चल जाएगी और अगर वोड़ दिया तो जान चली जाएगी अलेक्शन के दिन मौत के फरिष्टे बन कर तुम लोग उस इलाके में च्छाए रहना समझ गया चानती चानती रलाक हईगी अज़र। खर्लुछ पर्लुछ अज़र। ओपर मिल पाता। मैं उस्रुछ kinda कि इंस्पेक्टर तुम जानते हो तुमने किस पर हाथ उठाया मैं किशन चन जी का दाया हाथ हूं तुम दाया नहीं पाया हाथ हूं जिस से इस कंदा काप किया जाता है हुआ है तक्तों फेसा हुआ आजाना निया प्राइबos दुणा तूम्प हमाटी क्ज आजाना इत्ञा हुआ आछेदाए दुछू प्राइबक्त प्राइबक्त लालनेove औरे इपनेगी एिल दोंगा गी उन्हा इए Did ताल–खर्फदर ने हुआ ने हुआ नेत पुरहां है आ तो पुरहां समें थ्याह चुझ ए Стरोच प्टेर एाँ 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 आप लोग बगए किसी डर के जिसे चाहे वोट दे सकते हैं बेटा तुमने सही वक्त पर आकर हम सब पर बहुत बड़ा उफकार किया है कानून की रक्षा करना तो मेरा फ़र्ज है अंकर तुमने कानून की नहीं बलके आम जनता के अधिकारों की भी रक्षा की है तुमारी तरह हर आफिसर अपनी जूटी पूरी तरह अंजाम दे तो यहां गुंडों के राज के बजाए जनता का राज हो जाएगा एक विशेष सुचना महानगर मुनिस्पल कॉपरेशन के एलेक्षन में श्रीक कृष्ण चंद्र चोपरा की आदर्श पार्टी दो तिहाई सीटों से विजय घोशित कर दी गई है श्री कृष्ण चंद्र चोपडा सर्वसम्मती से पहनगर मुनिस्पल कॉपरेशन के मेर चुन लिए गए है मेर किशंचन जिल्दावाद मेर किशंचन जिल्दावाद दोस्तो दोस्तो अलक्षन से पहले हमारा नारा था मिलकर लड़ेंगे, मिलकर जीतेंगे मेर साथ, मैंने अपने वार्ड में अलक्षन के लिए दो लाख रुपए खर्च किया है ओहो, फिकर मत कीजिए आपको कॉर्परेशन के तमाम स्कूल के ठीचर को अपट करने का हग दे दिया जाएगा और आप अच ठीचर से पांच हजार रुपए वसूल करेंगे मेर साथ, मेरा क्या होगा? आपको शहर की तमाम स्ट्रीट लाइट्स का कॉंट्रेक्ट दे जाएगा आप ऐसा कीजिए, पहले सारी पुरानी लाइटें तोड़ दीजिए उसके बाद नहीं लगा दीजिए अपने वाड में तुम्हें देशी दारू की दुकान खोलने का लाइसन्स मिल जाएगा तुम कोन होते हो रोखने वाले? आरे भाई, इनके पास लाइसन्स है हाँ, मालूम है, लाइसन्स है तुम अपने आदमियों को कहीं का भी लाइसन्स दे सक certain हो इसलिए कि तुम्हारे पास पावर है और तुम्हारे पास पावर नहीं है इसलिए तुम चिद्ला रहे हो नहीं, मैं उन घरीबों के लिए चिद्ला रहा हूँ जिनकी बजिकुदी शांती को भी तुम खत्म कर देरा चाते हो आप तो उल्की तोपी पहना रहे हैं दारू काद्डा बंद करो वरना अंजाम बुरा होगा शटार! हम अपना अंजाम खुद अपने हाथ उस लिखते हैं कान खोल कर सुन लो यह दारू काद्डा यहां खुलकर रहेगा नहीं! यह दारू काद्डा नहीं खुलेगा अरे क्या देखते हैं? मरा इंको! मरो! मरो इंडों को! धक्ये दो! अंकल यह क्या जगडा है? सुनेल ये भक्ती परशाज गरीबों की बस्ती में दारू कारड़ा खोल रहा है इसके बावजूद भी ये सबर्दस्ती यार फसाद करना चाहते है लाशर दिखा दो देखे सब ये देखे ये लाशर देखे ये कानून की आड़ लेकर या भूग और तबही लाना चाहते हैं हम यहां दारू का अड़ा खोलने नहीं देंगे अंकल ये जो भी कर रहे हैं गहर कानून ही नहीं है इनके पास लाइसेंस है आपको इने रोकने का कोई हख नहीं क्या तुम भी इनकी तरफ से बोलने लगे मैं सिर्फ कानून की तरफ से बोलता हूं और कानून की रक्षा करता हूं जो मेरा फर्स है आप सभी मेरी सला है कि आप भी कानून मत तोड़िये जब भगवान कृष्ण अर्जुन को गीता सुना रहे थे तब आया आपने भी कीता सुनी बिलकुल सुनी बिलकुल पाइस तो तो आप GBK Mr जरूब मेलेगा आप चले चलो नमस्ते नमस्ते आज बड़े बड़े लोग हमार यहां बैठो से बगरम बैठो यहां बैठो यहां हाँ बैठीए थेर यह मैं आपके लिए चाह लेका आथी दादी माँ क्यार दीरा नाथ यह बच्ची तो चमतकार है इतनी चोटी सुमर में तुमने इसे क्या कुछ सिखा दिया मैंने मैंने कुछ नहीं सिखाया बाई पता ने किन माबाब की बच्ची है उनके संसकार आदते लेकर चली आई है मेरा बड़ा बेटर रवी से अनाताशम से यह ले आया है हाँ तो चाज़ जी अब बताईए किस गुनेगार को सज़ा दिलवानी है और किस बेगुना को इंसाफ दिलवाना है अरे शकर मन डालो क्यों ओफो दादी माँ तुम्हें कितनी बार मना किया है कि जाए में शकर न असा नहीं है उन लोगों के पास लाइसेंस है अले लाइसेंस है तो क्या हुआ रवी की कावलियत पर कभी भूल कर भी शक न करना ये किसी भी केस को पुलट पुलट कर सकता है पिताजी भाया का ये केस जितना मुश्किल है देखा सुनिल इस केस को मैं जरूर जितूंगा इंपॉसिबल ऐ चोटे बड़े को मतललकार तू हार जाएगा बेवकूफ हां क्या कहा मेरा बेटा बेवकूफ है और तुम्हारा बेटा हुशार है मेरा बेटा कह रहा है तो तुम्हारा बेटा जरूर हारेगा कमाल करती हो तुम्हे तो लडाई का बहाना जाहिए तुम्ह क्या कहा, मैं बेवेकॉफ हूँ, ओफो, तो इसे जगने लगे, मेरा बड़ा बिटा हुषियार है, मेरा छूता बिटा हुषियार है, इस बात को लेका जगरा मत करो, कितनी मारका आप से, कहा बड़ा है, कौन जीतेगा, कौन हारेगा, कौर्ट के फैसले के बाद तो पता चल कि नहीं होगा, तो क्या मूले कर अदालत में हाजिर होंगे, हाजिर है, यो अनर, डिफेंस लॉयर हाजिर है, तेरी से आने के लिए माफी चाहता हूँ, जज साप, दरसल बात यह है, कि आज इतने बड़े वकील के साथ मुकाबला है ना, तो आशिरवाद लेने के लिए द आप मुकदमे की पहरवी करना चाहेंगे या नहीं? जरूर करना चाहूँगा, या अनर, मैं आपके सामने ना कोई गवा पेश करूँगा, ना कोई सबूत पेश करूँगा, मैं सिर्फ इतना जानना चाहूँगा, कि क्या पीपी साब ये जानते हैं, कि शराप की दुकान क फिल्कुल जानता हूं जहाँ पर मंदिर मजजिद गुरुद्वारा चर्च या सिकूलो वहां पर शिराब की दुकार नहीं होनी चाहिए अच्छा अब यहां बता हये कानुनन इन सब जगों से शिराब की दुकान कम से कम कितने फासले पर होनी चाहिए सो मीटर के फासले पर होनी चाहिए तर्रेक्ट यह पॉइंट नोट के जाए यह ओनर अब आब यह बताईए कि जिस शराब की दुकान का यह मुकदमा चल रहा है वो शराब की दुकान मंदीर से कितने फासले पर हैं फासला कैसा वहां पर कोई मंदीर है ही नहीं क्या बात कर मैं पीपी साब उस शराब की दुकान से दुर्गामा का मंदीर सो मीटर के फासले के अंदर है यह जूट है यह ओनर डिफेंस लोयर धर्म और मंदीर का जूटा सहरा लेकर इस केस को नया बोर देने की कोशिश कर रहे हैं मैं आज सुबा खुद उस शराब की दुकान पर ज मंदिर नहीं है वहां पर मंदिर है पीपी साब मैं अभी अभी उसी मंदिर से पुझा करके आ रहा हूं यह देखिए माते पर लगावा तिलक माता के मंदिर का कुमकुम है और यह कान में लगावा फूल माता के चरणों का प्रसाद है यह गलत है जूट है वहां पर कोई मं कि खोचे विए बना यहां चाहिए आए जशाब यह रही दारू के दुकान और यह रहा मंदिर जिये अरे यह मंदिर का बढ भात पहले से अए बहुत पहले से मघो नियन आताए घ् माझें बहुतर इन्युक्यों है डाई का धन्डा करने वालूं को वैसे भी मंदिर नजर नई आता है शराब की दुकान से मंदिर टक्रील आप हो जैए जैस आप दिवी की दर्शिन करें जो काविले इतराज है हुजूर फॉइंट पाउंच मीटर की गलती भी हो सकती है यह दूरे फिर सब्सकाना पूरा इस जाना चाहिए इलेक्शन जब आप पांच वॉटों से जीते थे अब तो आपने यह नहीं कहा था कि ने पांच वोटों की गलती हो सकती है जिन्ती फिर से होनी जाहिए अदालाग मिस्टर भक्ति प्रशाद को हुक्म देती है कि बारे घंचे के अंदर अंदर उपमे शराब के दुकान यहां से हटा लें भाई या है ये फूल देवी का प्रसाद है शायद इसकी महिमा से आप अखला के सिज जाए आयो हलो शादा हाव आयो ठीक हो आप कैसे हैं मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अच्छे ये बताओ आज दिन क्या है अरे भूल गई आज तुम्हारा जनम दिन है मैंनी हैपी रिटर्नस अफ दे दे अव थेंक यू अचलो अब हम अपना खेल गलते हैं मेरे हाथ में पांच पैसे दस पैसे पचीस पैसे और एक रुपे के कई सिक्क्या है लेकिन पचास पैसे का एक ही सिक्का है तुम्हें आग बंद करके एक सिक्का निकालना होगा अगर पचास पैसे के इलावा कोई और सिक्का निकला तो जीत तुम्हारी और अगर पचास पैसे का सिक्का निकला तो जीत मेरी और जो जीतेगा उसकी मुराद पूरी करनी होगी बोलो मंजूर है मन्जूर है चलो आग बंद करो और सिक्का निकालो अरे वाँ पचास परसे का सिक्का निकला इसका मतलब जीत मेरी हुई अब मैं जो चाहूंगा तुम्हें मुझे देना पड़ेगा मुझे पचास पपी चाहिए अरे जब मैं जीत गया तो हाथ दिखाने से मतलब दिखाऊ ना अरे पपी के बाद पहले हाथ दिखाऊ अरे बाबा प्यार और लड़ाई में सब जायज होता है अब देदो ना पपी मेरे सनम तेरे सर की कसम मैं तेरा हो गया हूँ मेरे सनम तेरे सर की कसम मैं तेरा हो गया हूँ है तेरे मिठी मिठी प्यारी त्यारी गाली गाली अखियों में खो गया हूँ मेरे सनम तेरे सर की कसम मैं तेरी हो गया हूँ मेरे सनम तेरे सर की कसम मैं तेरी हो गया हूँ मेरे सनम तेरे सर की कसम मैं तेरी हो गया हूँ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि दो कर दो कि दो कृष्व में गोरत हैका नहीं जो चाटों से खूलचा दो कि दो कि दो बनेंगे किसमत में जाबे में कापत में बाँ जलीगे प्याई की हुशी या प्यारे कि खूँ मेरे साला तेरे सारे की बासा व्याई कि खूँ इतनी तरी, इतनी नजदी का गए है इतनी तरी, इतनी तरी, इतनी तरी, इतनी तो श्रे के दिए में, हम दोस्त माँ गए है वे प्रूमत के भी नपिछेंगे, ना पिछेंगे हम मेरे शैनम तेरे सर के गसं मैं तेरा हो गया हूँ मैं तेरी हो गई हूँ मैं तेरी मिटी मिटी प्यारी प्यारी काली खो गया ए शर्दा कहा खो गई चलो निकालो सिक्का कमान सर क्यों भई मुलाकत का समय खतम हो गया नहीं साब यह चिट्ची दिया सुपर्णेल साब ने आपके लिए ओ थेंक यू लो शर्दा एक और खुशबरी सुनो जो रहाई तुम्हें छे मैने बाद मिलने वाली थी वो अगले मैने मिल रही है तुम्हें खुशी नहीं हुई खुशी एसे खुशी अब तद मैं इस जेल के चार दिवार में अपने जिन्दगी गुजारे हैं हो इन दिवारों के पास मेरे उपर ताने कसने के लिए जबा नहीं है इन सलाखों के पास मजबर उठाने के लिए उंगलिया नहीं है मगर मगर जिब मेरे हाव कर बाहर जाओंगी तो दुनिया वालों के सहरी ले तीर जेसे ताने सुनने पड़ेंगे सब्सक्राइब सब्सक्राइब उंगलियों का सामना करना पड़ेगा नहीं शार्दा नहीं ऐसे कभी नहीं होगा तुम्हारी तरफ उठने वाली तमाम उंगलियों को मैं तोड कर रख दूँगा तुम्हे गुनियागार मुजिम कहने वालों की जबान काट लूँगा तुम फिकर नहीं करना बिल्कुल फिकर नहीं करना इस तानी है क्या माफ करना अरे क्या माफ करना पूरा पजयामा क्यों पहना? पूरा पजयामा पहना तो दो मीटर कपड़ा खामा खावा बरबाद हो जाएगा इतले बच्पन की जड़ी में अभी तक पहन के कुंटा हूं वावाव तेरे जैसा कंजूस लाजडेन जलाका ढूनने से भी मिलेगा रखाम का तेल खावएगा ना तुम लाश पर लुटाइजाने वाले पैसों को चुनने वालों से दिगए भी दो तुम पईसा बरबात करना जनतो पैसा बज़ाना तूं कह चनो एंदर फजबूदार फकीर इंस्पेटर साफ है एक है मेरा नम तेलीराम है जानता हूं आप अब कानजुसी के लिए बहुत मशूर है जरा नवाजी कशुकरिया क्यों के अबाद किया मेरी कलोती बेटी है प्रिया दाकुस को उठा कि ले गए और साथ में धंकी दी कि अगर मैंने चार बजे तक 30,000 रुपए बुरी बाड़ी पर नहीं पहुंचा है तो उसको जहां से माँ डालेंगे देखिए मैं उसकी फोटो लाया हूँ यह देखिए उसकी फोटो दिल पे बहुत बड़ा पत्थर रखे मैं यह 30,000 रुपए लेकर आया हूँ अगर ज़रूरत पड़े तो उन डाकों को दूर से 30,000 रुपए दिखा देना देना मत है देना मत आप फिकर मत कीजी आपकी बेटी आपके घर से ही सिलामत पहुंचाएगी पाप रे कितनी भयानक जगह है जब जगह इतनी भयानक है तो डाकों कितने खतरनाक होंगे शकाओ तुम यह रुपए लेकर उस तरफ जाओ और वहां से चेला कर कहना कि तुम रुपए ले आयों शाय डाको तुम्हारी वाद सुनकर मार देंगे सर अगर तुमने मेरा हुकम नहीं माना तो ठाय से मैं गोली मार दूँगा समझे गया सर समझे आप मुझे बली का बकरा बनाना चाहते हैं एक है शायद डाको की गोली से मरने के बाद मेरा प्रमोशन हो जाए हाँ अब तुम उधर से जा जाता हूं थाए तैंक यू सर डाको जी डाको जी गोली मत चलाएए मैं रुपर लेकर आया हूं गोली मत चलाएए पूरे है ना पूरे मतलब 30,000 हाँ हाँ 30,000 है पूरे मदर आप दिखते रहिए कहां है अपने सीधे आपकी तरफ चले आओ आया सीधा आया आया तरफ इक टबर लेकाटिया रुक जाओ रुक गया अब क्या करूँ तुम्हारे पास जो गंजा पेड है रुप्या अस पर रख दो गंजा पेड ने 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 शूट पत करना शूट पत करना मिह ढग नहीं हूं देखो, मैं प्रिया हूँ, पेली राम की बेटी, तुम? तुमने ये नाटक क्यों किया? ये नाटक नहीं, जरूरत है, ये रुपया मुझे मेरी सहली सुषिला की मा की आपरेशन के लिए चाहिए था, अगर आपरेशन नहीं हुआ, तो वह नहीं बचेंगी, अब और नाटक प्रिया मा की हालत और सीरिस हो गई है दौक्टर ने कहा है अगर शाम तक ऑपरेशन नहीं हुआ तो उनका बचना मुश्किल है घबरा मसुशिला यह लो तीस सजार रुपे हैं जाओ जल्दी से डॉक्टर साब को दे दो और कह दो उनसे कि ऑपरेशन का बंदो बस करें जाओ ना अब तो आपको मेरी बात पर यखीन आगया सुशिला के मा के ऑपरेशन के लिए मैंने डैडी से रुपे मांगे थे उन्होंने कहा था कि मैं दे दूंगा लेकिन आखरी वक्त पर इंकार कर दिया इसलिए मुझे इनाटक करना पड़ा अगर आप समझते हैं कि मैंने जुर्म किया है तो बेशक जेल में डाल दीजे मुझे ऐसा काम करने के पदले में अगर सब को जेल की सजादी जाए तो सारे देवी देवता जेल में नजर आएंगे आए ऐसेट जी इधर इधर क्या है चैट जी चार दिनों से गलियों के पोश्टर फाड़ड़ लाता रहा हूं और उन्हें जला जला कर खाना बनाता रहा हूं लेकिन अब तो गली के पोश्टर भी खत्न हो गए। अब आप ही बताईए। चूले में क्या डालू? मुझे डाल दे। लेकिन आप तो जलने में भी कंजूसी करेंगे। क्या बोला ? साला सेट जी बोलका हमेश अपने पैट जी के बाते करता है। भोलका 법ց ऑपता है ऐसी बूकित मेरि बीटी उएक तरफ पीने के बाड़ Meु Hai जब तक मेरी बीटी नहीं मिल जाती श भर मुस데 ज़िए तब तप सघ्रम मे ना खुण पकेगा न खाने के बारे में कोई सोचेगा। इस चमेली की ख nouvelles के एंसे लेजुए बाप ने बाप ने स्कूल भेज़ा ही नहीं किसको आता है कर्चे के डर से बापने स्कूल भेजे ही नि उलिया क्या पुल के सामने से तो गुजरा होगा भी नी तुद्रा सारी जिंदगी घर सपैसे चुरा-चुरा के खाता रहा जोट्टा कहीं का ते変 एगा चोटा भे कर्चेको पैसा नी मिने तो चोरी तो करना पूड़ेगा ना इसलिए इसलिए पिधा जीने तुझे सारी जाधात सहलंग कर दिया और सारी जाधात मेरे नाम लिख दी और तुझे खुरी कवड़ी तक नहीं दी वो भी तेरी भांदेबाजी थी, विदाजी को भी तू नी भड़काया था, यब उरीवास की तरगा, भड़काया मैंने, वना तू अपका घर भेज के खा गया होता, तुझे भाई के तो मुझे खीन आती है, और तुमारे जेसे कंजूस और कमीने आदमियों को अपना भाई अबकाया जाओ। तू भाई जाओ, वना टांगे दोलके सर प्रक दूगा और पंजाब मेल के लिजे बाज़वादूंगा, जाओ. जाता हूं, तू भी क्या याद करेगा, बल्के बाद में याद करेगा. जालालू चला, भांगा. बीटीया, बीटी, जाडी. आपको पाइसे तेरे जर्वा बाबर है ना, हाथ पर सलाम एता है ना, कड़े तो नहीं भटे ना, आपको जामे रखा ना, बहुत बहुत शुक्री एंस्पेक्टर साथ, आप मेरे बैटी को सभी सलामत देकर आगए, मेरे पैसे एपाइसे ना, इतने भाइनक थे, इतने भाइनक थे इतने लामिल अमिल तलवार और बंदूग, वो बनाबर हैं लेकिन, मेरे पैसे, वो क्या है कि एड़ी इन्हों ना, उन गुंडों को यू मारा, यू मारा, यू मारा, आरे आप पोलीस वालों को तो कामी है मुझे का आप मत मीजी खास पीसो का घटका लगा है इसका ऐलाज मेरे पाफ ए ही्टी तनी बॉस क्रीक आपकी बेटी घर से घरकेल दो खुशों चाहिए कि तीस हजार एक तो तो क्याantic क्या बात करते हो लडगी आगी तो चलेगा मैं 30,000 रुपर चलेगा अगर 30,000 रुपर देने होते तो मों खुदी जाके लड़की भापिस लेके निया जाता पुलीस वालों को फर्ज भी नहीं भाना चीए लड़की बिलाना चीए पैसे बिलाना चीए मेरे तुमारे बाद 30,000 रुपर चलेगे ना पुलीस वाले उसलिए ब्याद नहीं होंगा मगरे मने लटाते ना तुम उधर जालियों को तरफ जाओ सरूर कोई जोड़ा रोमाइंस कर रहा होगा दंडा दिखाकर पैसे वसूल कर गे लाओ नहीं होगा तरह साथ कि अटी करों मूठी करों आप इंस्पेक्टर चोर खे बागी खाने के साफ कमीशने साब को देना चला ने ने मेरी बात सुनिये साफ यह सब कुछ ले जाए मगर मुझे माफ कर दीजिए ने आज तो मैं तुमको डिसमेस करा करूंगा चला ने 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 अच्छा काम करिए यह पूरे महने की तंखा भी रख लीजिए मगर मुझे माफ कर दीजिए आली एक महने की अगले मैने की भी दे दूंगा जो के ना अच्छा अच्छा अजीव चोर के हैं क्या बलाए ने ने थैंक्यू औरे पाप रहे पाप रहे यह तो दुप्लिकित इंस्पेक U.S. रूपसाः चाह्ट में एक तूफ़ा देता हूं अरे मेरे देश्मा। अभड़ मों सेनकाल क्या हुआ क्या हुआ सर आपमी दूप्लिकेत इंस्पेक्टे वहा है उसने जरूर किसी को उनलू मनाया है अली इंस्पेक्टे सुनील एर नाशनल पार्क में कुछ गुन्दों ने एक लड़िया बेदरे से खून कर दिया है क्या आप कुन बोल रही है मैं रेटा बोल रही हूं आप जल्दी आई साफ बाभी आया तुम यह क्या नाटक है यह नाटक नहीं है मैंने तुम्हें यह रिपोर्ट लिखाने के लिए बुलाया है कैसी रिपोर्ट तीरा दिल खड़के मेरे खीने में मेरा जिल खड़के तेरे सीने में तग्नाए मजग आय हायर मजग तग्नाए मजग तच्छ जिने में तेरा दिल खड़के मेरे सीने में मेरा दिल खड़के तेरे सीने में तब आए मजग आय हायर मजग तब आए मजग कुछ जिने में तेरा दिल खड़के मेरे सीने में मेरा दिल जड़के तेरे सीने में मेरा दिल जनी जड़के तेरे horizों才 2 जादा के अग्माद नीन गई फिर चैन गया अहा नीन गई फिर चैन गया अब जाती है जाँ जो दिन में जो ए आज होगा क्या होगा ठाल मधिने में मेरा दिल जड़के मेरे सीने में मेरा दिल जड़के मेरे सीने में किसी किसी को कभी कभी दसता है ये नाग हो दसता है ये नाग हर में तम में लगत नहीं आह लगत नहीं दिल में प्यार किया में आज दिलों में लगते है सावन के इसे महीने में मेरा दिल जड़के मेरे सीने में मेरा दिल जड़के मेरे सीने में मेरा दिल जड़के मेरे सीने में तब आए मजा हलो प्रीयो मैं सुशीला बोल रही हूँ हाई सुशिला मां की तबित किसी है ठीक है उन्हें आज शाम को हॉस्पिटल से दिस्चार्ज किया जा रहा है बेरी गुद अच्छा सुन तो आफिस में ठाड़ना मैं टैक्सी लेकर आऊंगी फिर हम दुरमाजी को घर ले जाएंगे ओकी बाए जी साथ कि में साथ साब ने ये चिखिया आर्जन टाइप करने को दी इतने सारी जी अभी जी हाँ आज ही पोस्ट करनी है हाँ कि ये खुबसूरत उंगलिया सिर्फ टाइप करने के लिए नहीं है मिस्स तेजा बहेव्यसल तेजा नहीं राजा को मेरी जान राजा सिंदगी भर रानी बना के रखोंगा अरे एश करोगी एश तुमसे रुको मैं भी आती हुआ कहां जा रही है आप अफिस तो बंद हो गया बंद हो गया सुशीला है सुशीला तो बहुत देर हुए चली गई चली गई कवालने की अच्छा कवालने की है खजड, हुआ है सुशीला ुशीला, हुआ है खजड, कवालने की आप हो च ये घंगा Strerdगाar, कि पाले एजड, कि एजड राज और राज रज़ न स्या causa बिस啟たु मैं अरे तो इतना परेशान होनी की क्या ज़रूरत है बिलकुल में डरो तुम्हारा बाप मेर है मेर तुम्हें किस बात का केर तुम्हें तो शेर बन की जिना चाहिए पर डॉक्तर अंकल मुझे तो बहुत डर लग रहा है जरो मत बेटे मैंने ऐसा सार्टिफिकर्ट तयार किया ह कि हॉस्पिटल के रिकॉर्ड के मताबिक तुम्हें एक महीने से इस हॉस्पिटल में हो और तुम्हें पैरलेसिस का अटेक हो गया था क्या हां और तुम्हें डूलने के बिलकुल आयक नहीं थे जब सुशीला का मटर हुआ उस वक तुम बेहुश पड़े हुए थे सर्जेंट डॉक्टर मलोतरा का दिया हुआ सार्टिविकट है यह लो अपनी आजादी का परवाना यह क्यातर हो तुम परवाने की जिंदगी में जलना ही लिखाओ पास्टर्ड हुआ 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 कानून के सिर्फ हाथ ही लंबे नहीं होते हैं पाऊं भी बहुत लंबे होते हैं चलोड़ मेरे बेटे को इस्पेक्टर सुनील ने कट्रकल जामें घर्षा कर ली है हाँ साब अरे साब आप हुकुम दो दो अपने इस्पेक्टर सुनील को अब भी खतम कर देता है कि अव अंदानी इसके बता फिर चला जायेगा नहीं है जब शेहद जड़ाने से काम हो सकता है तो जहर देने की कोई शरूरत नहीं ओ मेर साब कने मेर वखीयर मेई 기शन धुनु कर नेहीं है वकीयर में समझे नहीं आप की कहना चाहते हैं फंटास्टिक, आप तो सब कुछ जानते हैं वकील साब रेसल बात ये है के मेरा लड़का कद में जरूर नंबा हो गया लेकिन अकल में बहुत छोटा है अब देखिए ना, उस पर एक लड़की के बलातकार और खून का जूटा इल्जाम आपके भाई ने लगा दिया है इजट, हम चाहते हैं के सचाही को काइम रखने के लिए आप हमारी तरफ से इस केस की पैरवी कीजिए और मेरे बेटे को बाईज़द रिहा करवा दिजिए इसके बदले में मैं आपका दामन मुमागी खुशियों से बटूँगा, ये देखिए मेरे साब, एक लड़की की इज़द और जान की कीमत, सिर्फ ये ये कागजी नोट हैं फंटेस्टिक, इस बेटे साब आप पहेंगे तो आपके लिए भी एक बैक भेज दूगा अच्छा, अपने बेटे के केस को दबाने के लिए जैसे आप समझे, बस मेरे बेटे के निर्दू थाबत करके उसे विहा करवा दिए अगर आप इसी वक्त, चुपचब अपनी बाप की दौलत को अठाकर यहां से बाहर नहीं गे तो मैं आपके हाथों में हदकरी पहना कर, बीच बाजार में से घसीरता हुआ ले जाकर उसी लॉक अप में बंद कर दूँगा जहां पर आपका लाटला बेटा कैद है इन्सक्रक्य सुनील, ये मत भूलो के मरें तीस लाख लोगों का प्रतिनीदी हूँ तुम भी ये मत भूलो के उन तीस लाख लोगों का मैं रक्षक हूँ मैं चाहूँ तो तुम्हे मिठा सकता हूँ मर गई मिठाने वाले किशंचंद मेरे दोनों बेटे शेर और चीता है इन्हें दुश्मनों से मुकाबला करना चीतरा आता है आरे दिल्यनाच जी, जवानी का खून तो कुछ भी बोल सकता है लेकिन आप इनकी रगों में भी मेरा खून दौर रहा है, समझाए तुम्हारी हिम्मत कैसे मेरे बेटे को खरीद देश्या ये घर जहाँ तुम खड़े हो निती और नियम इसकी बुनियाद है और इन सबसे हमने बनाया इस मंदिर को और ऐसे मंदिर में तुम जैसे शैतान का साय भी नहीं पड़ना चाहिए जब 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 यासे आउट अच्छी बात है तुम लोग आग से खेल रहे हो अच्छी आग एक इन तुम्हारे इस मंदिर जैसे घर को जला कर सम्चान बना देगी जाए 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 तुझी तकलीव छेल ले उसको पकड़ना है कि नहीं यह सर है साला हावलदार वाग मारे को चूना लगा गया आज मैं उस 420 को नहीं छोड़ूँगा तिलकुल नहीं छोड़ूँगा विजयसिंग एक काम कर तू उस तरफ जा मैं इधर जाता हूँ ओके सर्थ यह तो पहन यह तो पहन यह तो पहन यह तो पहन आर दे जाला कैसा हाथ ही कि तेरा जूमता हुग आ रहा है क्या लेगी पांच वर बेलूँगा तू सो लेपा अंडर डाल दिया यह तो मेरे काम क्यों बख रहे हैं वो देख रहे हैं क्या तू यह काम कर तो मुझे किस कर सकता हूँ किस करने में seniority juniority क्या होती है करता है करता है कि नहीं करेगा करे तू साले खड़गर चालो गए इनकी तो अभी किटर गया तर लगता है कहीं छुपकिया अरे तो पीठे करो पीठे करो जड़ी करो अभी मोटे चलती कर अप्टा आप आप निगल गया तर बस अभी निकालती हूँ आगे ना 420 हवलदार वाग मारे क्या मारे पाकेट मारे ने वाग मारे इंस्पेक्टर की परदी पाई उनके धोगा देता हा नहीं कि आई तो राम लिला में काम करता तो नहीं से वाल से आई मैं भी पूच कियाता हूँ अदे चाल थाने आशी धुलाई करूगा लॉंड्री वाले जब देखेंगे तो नमूने के लिए हैंगर पर लगता हुए मेरे बाप तरे माफ करना अवालदर साथ आप से गलती हो गई आप से नहीं मुझ से आप से नहीं मुझ से अबेश वालदर को छोड़ काता है तोने भी बत्तमीजी की तो तेरे मुं में ताले न से बुसेवर दूंगा इस वालद कर अबेशे नहीं अबेशे नहीं एप अप अपोन दुन्या को ठेगेंगे जाकिंन आ साधया, व् mystिकुल च्राप निशायाいます जोवर हाभ सिपूर है मुझा है लांगा में खून कि तुम ने किया और किस ने किया यह जला जगा पर लाग्मारी बिचारा पड़बरा के मर गया कि यह तो बाख़ी मर गया यह मरा नहीं तुमने इसको मैं अपनी आख से देखा तुमने को कसके मारा तारा यह फड़ फड़ा के मर गया अभी यह समझा लेके मैं कमिजनर के पाँ जाओंगा बारे में चिला चिला के बोलूगा एक वलतार ने एक वानियत का गला को अरे चुप मैं तुम्हारे पाओ परता हूं मुझे माफ कर दो किसी को कुछ बोलना ने पहली बार मुझे लौक रॉडर हुआ हैं तो इनकी तुम जो कहोगे मैं करने को त्यार हो मुझे बचा लो जबतलग लगो तcekतर नो को को यह भी नहीं बचा सकता है पीर क्या करना चाहिए जब पूड़ा दे मैं इसको जला दोगे ना नहीं काय को जलाऊंगा हूंगा इसको संड्रल बैंके सेफ दिपोज़ लगा ताला लगा कि अरे क्यों मजा करता यार आज मैं बहुत खुशी हूं अरे यह क्या क्या आज मैं बहुत खुशी हूं यह मारी चेरा क्यों बनाया हुआ नहीं तो यह हुई ना बात अब तुम्हें देखकर ऐसा लग रहा है जैसे रावन की कैट से इतने सालों की तकलीव सेनी के बाद सीता राम के पास आई है लेकिन सीता की अभी तक अगनी परिक्षा नहीं हुई है नहीं नहीं तुम्हारी को अधिमाव कर दो जलिए कहां अरे आव तो सही बता तो चलो तो चोटे कहां तुम लोग अभी पताती हूं यह चोट्च अईया धादा जी आधा जी चोटे ना तुम क्यों आरे उस्तुर एदारा लोग यह जोटे तुम क्यों यहारि अस्तुरा प्राव पेपीशा व्हान पकला गया यह बड़े यह नेलर की कौन है जोती ऐसा लिए यह मेरी मां मेरे पिता जी नमस्ते जी तिया हो और यह है मेरा छोटा भाई सुनेल नमस्ते और यह है मैं बताती हूं मेरा नम क्योती है का इंदी सुन में पड़्ती हों मेरा बढ़ी हूँ इस लुड़ी का साले कारूबार मैं एंपया बँदी बुड़ी बात आदि और हाट अटक के वज़े से उनकी मृत्ती हो गई वह बड़ अफसूस की बात है इसके लिए अबना कोई सहरा बच्चा है ना रहने की जगे अगर ये इस घर में रह जाए आप लोगों को इतरास्तों नहीं होगा बिल्कुल नहीं बेटा बिल्कुल नहीं चलगे आओ बेटी तुमने अपने माथा पिता से मेरे लिए जोट बोलकर अच्छा नहीं किया बूरा भी तो नहीं किया शर्दा अगर उन्हें ये पता चल जाता कि तुम जेल से सजा भुगत कराई हो तो शायद उनकी नजरों में तुम्हारी लिए वो इज़त, वो प्यार, वो हमदर्दी नहीं होती जो अब है लेकिन छोट की उमर जादा नहीं होती रवी जिस दिन उन्हें मेरे असलिएत का पता चलेगा उस दिन क्या होगा अरे जब वो दिन आएगा तब देख लेंगे उसके लिए अभी से परिशान होने की क्या जरूरत है वैसे भी तुम जेल में काफी परिशानी उठा चुकी हो यहां भी अपनी जान को क्यो हलकान कर रहे है देखो, देखो, अपने दिमाग से सब परिशानियों को जटक दो और चैन की जिन्दगी गुजारो चलो, अब मुस्करादो, अरे मुस्कराओ भी, कमान, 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 गिमिये गुट स्माइल अब मैं समझ गई मेरा शक्त सक्स निकला कै, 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 कैसा शक्त? बताती हूं, बताती हूं, हटो ए नहीं लड़की, तु बड़ाई के इतने पास क्यों गड़ी थी, हाँ? मामला क्या है? वो, सवाल मैं पूछी हूं तो मुन की ज़रफ क्या देख ली हो, में ज़रफ देखो बाती है कि बस बस, टफाई मत पेश करो बड़े तु मुझे कहाने सुनाए बगया है, यहां कैसे कले आए? वो हुआ यह था के कोई बात ने, कोई बात ने, माम तेंक यू आज यह नहीं लड़की, मुझे कहाने सुनाएगी क्यों, सुनाओगी न? हाँ, सुनाओगी आओ सुम्जा, जाजा अच्छा अच्छा चला अंदर क्या बात है? मुझे तुमसे बहुत जरूरी बात करी है आँ, चलो न क्या बात है? दाइडी हम दोनों की शादी आज ही पकी कर देना चाहते है तुम अभी मेरे साथ घर चलो अभी अभी तो मेरा कोट जाना बहुत जरूरी है मेरी बात तो सुनो डाइडी ने कहा है कि आज नव बजी सुले के सारी नव बजी तक बहुत ही शुब घड़ी है जो साथ हाल में सिर्फ एक बार आती है वह तुमसे बात करके इसे शुब घड़ी में हम दोरों की शादी का महुरत निकाल देना चाहते है प्लीज चलो ना मेरे साथ वह तो ठीक है मगर मेरा कोट जाना बहुत जरूरी है अरे मेरे घर हो तो यह कोट चले जाना दो मिनिट के लिए डाइडी से तो मिलो लेकिन मैं लेकिन वेकिन कुछ ने तुम तो डाइडी का मूट जानते हो शेयर मार्केट की तरा उपर नीचे होता रहता है कही ऐसा नहों कि आगे चलके वह मारी शादी से इंकार कर दे प्लीज सुनिल चलो ना ठीक है तुम बैंके साथ कोट जाओं मैं मां डारेक पहुचता हूँ कुछ आरे ना ओके सेफ जलो आये आये दामाजी नमस्कार नमस्कार आये बैठिये तरशिव लगिए मैं जानता था कि मेरी बेटी पुर्थवी राज चौहान की तरा आपको भरी सभा से उठा के लिए आएगी क्योंकि आजका लड़कियों ही तो गोल्ड मैडल आती है लड़कों को तो लगने का मैडल भी नहीं मिलता है आरे आप जल्दी सेलेंस लगा कर पंजांग तो देखिए जल्मान इनकी राशी तो बताइए आप राशी मेरी बेटी की जो राशी है वो है कनिया और इनकी जो राशी है वो है सिंग आपको मेरी राशी कैसे मालूम पढ़ गई राशी? अरे हमें तो सारे पुलीस आफिसों की जलम कुड्लियां तक मालूम है वाह! इन दोनों की जोड़ी तो बहुत अच्छी रहेगी अच्छा? अरे वाह! गंडी भी बच गई मतला भी अच्छे लखे नहीं? शुबे शुबे हलो मैं तेली राम बोल रहा हूं जी आगया वा इस्पेक्टर? बिल्कुल वाम हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा चिंदा मत करो पंडी जी पंचाग एक पर फिर से देखिये तो इन दोनों की जोड़ी अच्छी नहीं रहेगी क्योंकि सिंग राशी में राहू गुश गया है लेकिन अभी थोड़ी देर पहले तो सब ठीक था तो तब पक राहू बीच में नहीं घुशा था ना अभी घुश गया तो गडबल हो गई तो यह मैं चलता हूँ नमस्ते इंस्पेक्टर साब आपका फोन है मेरा आपका है सुन तो लीजे के राहू किस गर में घुशा है अलो इंस्पेक्टर सुनी लिया पेजा को गुंडे किना कुरके लेगे क्या यह शुब का रहे है शुब खड़ी में हुआ है सबानों और साड़े नों के पीछ में हाँ कमीनो प्रिया का सहरा लेकर तुम लोग ने मुझे धोका दिया है लेकिन तुम्हारा बेटा मेरे हातों से पच्छ नहीं सकता अरे रुक जाओ इंस्पेक्टर रुक जाओ तुम तो वाके यह बड़े बेवाकोफ आदमी हो हाँ अरे मेरा बेटा अभी तक सिंगापुर जाने वले जहाज पर बैठ भी चुका होगा और पांस मिनट के अंदर अंदर वो जहाज यहाज यहाँ सोड़ जाएगा मैना, मैमा, तुमने मीमचले एरपोर्ट मैनdoesर, प्लीज मैम पर टकीर करें । डेगे, मैं मेरा भ्लीज कम थानुदार ह। ऩहाँ यही cog huyothra जाओा जानी डेखे़ जानी जाने वाला है क्या यहाँ मिनमल पहाँ जाओ कहाँयाँ कि अर्याज मेंच जाओlaw एयर इंडिया को ये सुचित करते हुए खेद है कि उनकी उड़ान नमबर AI-105 अब सिंगापूर दो घंटे देर से जाएगी कर्वार को एयार सिंगे झानली एयार से दोने करते है त üzेकाま अगयाओ करते है झाल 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 इन्दिया की उड़ान नंबर AI 105 अब सिंगापूर जाने के लिए तैयार है यात्लियों से निवेदन है कि वो इमिग्रेशन और कस्तिम कक्षक्योद पधारे पुलीस का हाथ मेर की अकल से ज्यादा तेज चलता है जलता है जलता है सारे गवाहों और सुबूतों की रोश्णी में अडालत इस नतीजे पर पहुंची है कि मुल्दिन तेजा ने ना सिर्फ सुशीला की इस्जत रूटनी चाही बलकि ऐसे हालात पैदा कर दिये कि उसके पास दिवाय खुशी के और कोई चारा बाकी नहीं रहा लेहाद अडालत मुल्दिन तेजा को सुशीला की मौत का दिम्मेदार ठेराते हुए उम्र खैद मा मुशक्कत की सदा देती है इसके साथ ये भी साबित हो चुका है कि किशन चन्द ने मेर जैसे दिम्मेदार ओधे पर रहने के बावजूद एक मुझरिम को बचाने की कोशिश की अपने ओधे और पावर का गलत इस्तेमाल किया कानून की रखवाली करना जिसका फर्श हो अगर वही कानून को तोड़े तो उसे ओधे पर बने रहने का कोई हक नहीं लेहाद अदालत मिस्टर किशन चन्द को मेर के ओधे से अटाने का हुक्म देती है पांडवास्चेव इम्पुरुवत संजय दुष्पातु पांडवानीकं योगं दुर्योध नस्तदा आठार्यम उपसंगम्य राजावचनम ब्रवीत अरे वाँ, मैं लड़की, तुम्हें भी बववत गीता किश्लोग आते हैं? तो क्या? तु अकेली पेड़िताईन हो? क्यों जी? चारदा अगर हमारे घर की बहु बंजा है, तो कैसा रहेगा? ख्याल तो बुरा नहीं है ओ, आप समझा तुम दिन बर पैर पसार के बैठी रहो, वो तुम्हारा सारा काम करते रहे और तुम्हारी सेवा करते रहे, तुम ऐसी बोचाती हो ना? नहीं, ये बात नहीं है, वो तो साक्षात लक्षमी है, हमारे घर के लिए बिलकुल लाइक है, इसलिए मैं उसे अपने घर के बहु बनाना चाहती हूँ ये बात तो है, सुनो, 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 वो तो बढ़े, नहीं लड़की, जल्दी ओल में आजे हो, क्या बात है नानी, अम्मा, आप बैठो, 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 अरे जोती, शोर्जो मचा रही हूँ, आप भी बैठी है, अरे लो भाई, बैठ गए, तब लोग आगे, बैठी, तुने हंगामा क्यों मचाना शुरू कर दिया, ओफो, दादा जी, हमें अपने पईवार की एक जरूरी समस्या हाल करनी है, तू हाल करेगी, हाँ, इसमें तो सबको बनाया है, देखो, बड़े, नए लड़की की शादी क्यों है, और तुम्हारी अब तक शादी न रूप होते हैं, इसलिए हमारे मन का भेद जान कर सबके सामने सच बात कह दी, सुलेल बैटे, तुम्हारी क्या रहा है, बिदा जी, इतनी नेक और सुशी लड़की अगर भावी बन जाए, तो इससे जादा मेरे लिए और खुशी की क्या बात हो सकती है, बेटे रभी, देखो मा, मैं यह सोचकर शार्दा को यहां लाया था, कि इसे इस घर में आस्रा मिले, लेकिन आप लोग चाते हैं कि यह गर इसकी ससुरल बन जा है, अगर इससे मन्जूर है, तो मुझे भी मन्जूर है, बोलो शार्दा, यह शायद मेरे पिछले जन्मों के पुन्यों का अले, चुलीजी, ऐसा सस्रा मिल रहा है, बार, आपको निमंतरन पात्र लिखने की देरी है, स्रस्री चंडरभान प्रभो नाम समसरे है, महा मात में आश्वीन इनक्षतर के शुब लगन में बड़े की शादी नए लड़की से रचा कर उसे इस घर की बवू बनाना है, यह यह लड़की तो तूफान है, क्या, वो वकीर उस लड़की से शादी कर रहा है, हाँ साब, और यही मौका है उन लोगों पर वार करने का, और उनका हत्यार है जान की दास, जान की दास, वो जान की दास, हाँ साब वही जान की दास, लेकिन मुश्किल यह है कि आजकल वो ज कि आ विए लुए यारी ओर वुए अव्यूद्ध का इंपजार गरने ज़ल जदी करो आए आए किसंजम जी आए अब आए मुबार्खो दिलनाज जी मुबार्खो बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें शादी पर बुला पर हम तो सबस्चतने के शायद आप हमें शादी पर बुलाएंगे ही नहीं कि संचन्जी हमारा जो मत बेधा है वो तो घर के बाहर है शादी के साथ उसका क्या लेना देना हमने तो सोचता आप खुद ही नहीं आएंगे नहीं ऐसे कैसे हो सकता है आप पर खुद हमें शादी नहीं हो सकती नहीं हो सकती ये शादी, नहीं हो सकती ये शादी, पुपा जाओ, तुम कानोधी है ये शादी रोखने वाले, मैं, मैं, इसका पती हूँ, जेल, अगर इस तरह की बगवास की, तो मैं तुझे जान से माल डालूगा, लो, उल्टा चोल को, तुवाल को डांटे, मेरे जेल जा तो दूसरे की बीवी को फटाकर शादी करना चाहे हरा हम जादा तपा हो जाए यहां से नहीं तो मैं तो जान से माड़ा लूगा तो जोशन बताओ पेखरे आप यह नियाए यह लोग मुझे जान से मानने की धंकी दे रहे हैं यह भले मुझे जान से मारतें लेकिन यह यह खुवारी नहीं विद्वाई कहलाएगी तूकि मैं इसका पती हूँ मैं आप लोगों के सामने हाथ चोड़कर बिंदी करता हूँ कि मेरा इंसाम की यह मेरी मेरी पत्नी मुझे वापिस दलाएए अनुस अधिकार दिया उस मंगल सूतर ने मुझे अधिकार दिया तो मैंने इसे पहनाया उस अगनी ने मुझे अधिकार दिया इसको साक्षी मानकर मैं इसका साथ धेरे लगाए उस सिंधूर ने मुझे अधिकार दिया तो मैंने इसकी मांग में बरा लेकिन पूछे इससे इस बात का किस ने अधिकार दिया जब मेरे हाथ पाओं में हथ कर्यों अब बिडिया लगी हो यह अपने हाथ पाओं मेंधिर चाले पूछे इससे यह अधिकार इसे किस ने दिय पूछिये!!! इस बात का क्या सबूत है के जो तुम बकवास का रहए वा सच है सबूत सबूत है ये तस्विर है देखिए आप भी देखिए आप भी देखिए देखिए सب लोग देखिए ये सब क्या है कर दो देखा देखा और इन तस्वीरों से भी बड़ा सबूत है उसका यहां से भाग जाना और यह है वो जो कोठाई की बुड़ी तवाइफों की तरह बगाई हुई लर्चों को पला देते हैं तुम जरत हो तुम किस किस तरफ बुली उठा रहें और इनकी दम की वज़ा से तो इस शहर का कानून और इंसाफ दिन्दा है अब खामोश क्यों है यह क्यों देते के यह सब जूट है बगवास है अब खामोश के मतलब है के यहां जो भी घिनावना खेल होने वाला था उसमें भी शामल थे चीजी चीजी यह तो डूब पर मरने वाली बात है कहा तो फकर से कहा करते थे के मेरे बेड़े कानून की दो आखे हैं हाँ अपर नचला कि यह वो आखे हैं जो दूसरों की बाव बेडियों पर गंदी नाज़र डालती है चरण जबान को लगाम दो वरनम तुम मुझे तो चुप कर दोगे किने करों लोगे जब शारख को नाएं तुमारे नाम पर ठूख टहूँड कांटरों सब करोंगे कि अदून कल एक भंव हर शायं कर hip hop करोण चैनलां ची मुझे पूरा विश्वास आप जानमुझकर कोई गलग काम नहीं कर सकते हैं बोलिये लो कुछ अधिकाजी क्या हुआ क्या हुआ इने क्या हुआ नारे वो भाजीवाले शोब ये प्याज क्या भाव दिये थेज किन रूपिय हो शोब अबे ठेग के बोल अबे थेज़े बोल क्या भाव है का कारता है आपको देख्ये बनने कि जरुद्र क्या है आपको जो चाहिए लए जाए सभी आपका है यह भाद वी ना यह काम करो तो किलो प्याज अच्छा जी आपको आपको पर दे ये लिए 5 रूपिय और के रहर तीरे से वसूल करने के वास्ते काँ की या है या जै तरीस के मेरी पगार किदरी टेरी पगार शांतर कर दूगा तरीन ऐतरेत करेगा बड़कुल या उतर क्यानिव चाहिकर 7 ब सिंबर कि ब्लाकुल कलो काया वार्थ ons टूसमें आज और learnt दो कोलाका चुटसोड यह लिंक से लएम आजी तो रहने दो वो मैं लेगे जाओं आजी भी यह कंदी जाजा सुन तेरी पगार कितनी यह बारासो रुपए काम कर उसका 50% तुहर मेरे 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 को नैशनल पार्क में लागे दे दिया कर क्यों मर्डर सुन अभी बाकी है यार और यह डंडे के जोरो पे जितना रोज तु कमाता ना उसका भी 50 पंड़ तु मेरे को बीली टागी इसके बास लाके दे दिया कर इसका क्यों अभी यार उदर जो पिक्चर लगती है ना उसके दो टिकट मेरे को रोज दिया कर ना इतना क्यों मैं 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 यह पहला चोर है जो हवल्दार से हफ़ता ले रहा है अल्या सुन अरे मिल्कुल नहीं अभी तुम ने खाया है अगर तुम ने खाओगी तो मैं भी ने खांगी चलो मा उठो खाना खालो देखो जब तक तुम खाना नहीं खाओगी यह बच्ची भी बुखी रहेगी और बच्ची को बुखा रखना पाप है मा पाप और पुन्य को समझने की अब इस घर में शक्ती नहीं रही बहिया विदाजी को गर्व था कि यह घर सच्चाही और इ यह बख्वास नहीं कर रहा है सच कह रहा है रवी मा एक बार तुम शार्दा की जिन्दगी की कहानी सुनोगी तो अब और कौन सी नहीं कहानी सुनने को रह गई है उस दो तुने कहा था तेरी गलती की वज़ो से तुम उसका केस हार गया अब वो बेशारा हो गई मैं मानता के दावपेज इस्तिमाल करने से बास नहीं आये तुम जिन्दगी में कभी सच नहीं बोल सकते है तुम जूटे हो मकार हो तुनेयल रवी बाभू रवी बाभू चार्दा को इस घर में लाने की कोशिश की तो इस बार मेरी अर्थी इस घर से उठेगी ज़ hora einer जह थार से वो फसे खवर घ्रूख जीथ उग ढौईगर कार 151 009 ज़ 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 लु़र के सच दरवाइब रव창 ज़ झाल眉तान्व मके कार क। जोड़ दो मुझे, मुझे सिया भागन कुछ जीने का हक नहीं है, मेरे मज़े से तुम्हारा हसता खेलता घर विराद हो गया, मेरे मज़े से तुम्हारे पिताजी के मत होगे, ऐसा मत बोलो शार्दा, नहीं, मैं वॉरत नहीं, वॉरत के रूप में एक शाप हो, मुझे अप्णे आप से घिंड़ाने लगई, मुझे बर जाने तो, मैं तुम्हें नहीं मारने दूगा, तुम्हें जिनेक अधिकार है या नहीं, इतनी बड़ी बात का फैसला, तुम्हें कैसे कर लिया, जो तुम्हारे लिए सारी दुनिया से तकरा सकता है, तुम उसे ही तुम इसले भूल गई, क्या हम साथ फेरे नहीं लगा सके, इसले मेरा तुम पर कोई अधिकार नहीं बन सका, लेकिन आज मैं अपने सारे अधिकार हासिल करके रहूंगा, आउ मेरे साथ हयूंगा, शॉटे का रहा है क्या हो युटे का है अरे, बोलता क्यों नहीं? जोती नहीं मिली, क्या? रवे भहाया ने शार्दा के साथ एहरोनगर में अलग घर बसा लिया है क्या? अस्कूल से जोती को भी अपने घर ले गए मेरी, मेरी बेटी को ले गए वो कौन होता है मेरी जोती को ले जाने वाला? माना कि मैंने उसे जनम नहीं दिया यूससे पाँ पोरल वोच कर बढ़ा किया है मेरा पूरा पूरा हग है उस पर जाकर उसे लेकर आजिड़ा मा, मीरी बात तो सनो पैया उसे अनाथ आशनम से लेकर आए थे असलिए उसे ले जाने के हग वह उन्हें का है लेकिन, लेकिन मैं जोते के बगए जिन्दा नहीं रह सकते, सुरील, जिन्दा नहीं रह सकते उसके मीखी सुरीली आवाज सुरे बगए, मुझे चैन नहीं मिलेगा मैं उसके बगए जिन्दा नहीं रह सकते, नहीं रह सकते मा जानता हूं मा तो अपने सखे बेटे को भूल सकती हो अगर पाली हुई बेटी की ममता को नहीं बूल सकती जो बचा रतनलाल वाल्द सूरजमाल हादिर हो जल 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 आरे चुछादा और हो जल जल जय सब्सक्रते दुस्च अगरे सबस्क्राइदा के ठीज में और कि आgesetzी महराली जल सकता है कि तीन-चार घंटे में तो वहाद कुछ हो सकता है हे एफ? हम वचा! हुआ फो अचया है जर्भा ज़दिकान अज़ना थे ढूरे अगी तो आधी यह यह फिर भुद्त अब बैद तू तू तो तो अब गया था इस हम आपके केस के हाई कोड्म में अपील कर रहे हैं आप यहां साइन कर दीजे मैं सजा से बच जाओंगा ना लेकिन वेडी क्यों नहीं है वो आपको बचाने के लिए गवाहों सबूतों के तोड़ जोड में लगे हुए है क्या बात करें सर मैं अपनी असी लाख के कपड़े की मिल तुम्हारी वेडी के नाम कर दूंगा शिम्ला में मेरा एक फ़लों का बागी चाहा है वो मैं तुम्हारे नाम करते हूंगा आप मजाग दिनी करें ना सर नहीं मैं बिल्कुल सीरियस हूँ वकील साब हा तेली राम जी हमने तो दस्तावेज भी तेयर करवा लिए यह देखिए अब आप देखिए ना जिसमें बागार मिल पर पशेंगे तो कुछ भी नहीं मैं तुम्हारी बेटी प्रिया की शादी आपने बेटे तेज जैसे करवा दूगा और तुम्हारी बेटी मेरी करोडों की जाइदाद की मालकन बन कर राज करें तो मैं दोड़ता वा जाता हूं सीगनेचर करवा कर दोड़ता वाता हूं मगर तब तक आप इसी तरह sioda स्व खड़े रहे ला बेटी बिया इसे तरते ला क्या करने अधि यह लडिए जा उटदी उट जर जल्दी उट जरा मेर साहब हाई कोड में अपील करके अपनी बेटे का किस फिर से खूलवाना चाहते हैं ताकि उस बयान से जेल से शूट जाए और जैसी वो जेल से छूटेगा तुम दाम से तुम दोनों की शादी हो जाएगी आपने ये कैसे सोच लिया कि मैं सुशीला की हत्यारे से शादी करने को तयार हो जाएगी अरे सोशीला के मर जानाए से कौन सा जमीन का कुई हिससा थास गया अब बेटी को लोलपती लोगों की छोटी मूटी गल्पी देखी नहीं जाती आप नहीं देख सकते क्यूंकि आपकी आख्यों उनकी दॉला से चुलिया गई है इसलिए आप अपनी बेटी को सुहागन के नाम पर सुशीला के खून से रंगा हुआ लाल जोड़ा पहला देना चाहते है आप चानते हैं डैनी मैं सुनी इसे प्रार करते हूँ आप मुझे डोलिये बिढ़ाने की जगा रुप्यों के अर्थी पर बिढ़ा देना चाहते हैं नहीं मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगे अच्छा तो किशिंचन ने तुम्हारे रैडी को लालज देकर अपनी तरफ मिला लिया है तुम ते इंकार करके चली आई मगरा वो चो बैठने वाला नहीं है अपने बेटे को छुड़ाने के लिए वो तुम्हारे साथ कुछ भी कर सकता है अब हमें उससे बहुत उश्यार रहना पड़ेगा उनसे बचने का एक ही रास्ता है क्या? अब मैं वापस घर नहीं जाँगे ऐस नहीं जाओंगे क्यों वागमारे नहीं माल म्हारे बागमरी, इससब क्या है? फूगे पेड़ भजा नहोद गोपाला तो होटल से खाना ले आते हैं? क्या बात कर रहे हैं, सर, आप अपनी महमान को मेरे घरीब खाने पर लाएं, इनको मैं होटल का खाना खिलाओ? जी नहीं, मैं अपने हाद से खाना बनाओंगा और आप दोनों को खिलाओंगा आप की तख्रीफ करते हैं, खाना मैं बनाती हूँ ना, मैं बनाता हूँ सर, मैं बनाता हूँ, ना मैं बनाता हूँ, सर, मैं बनाता हूँ कर दो कर दो रिंजन बद्रता पाहर ये पानी अंदर याग लगी है जूशु बड़त ता पाहर ये पानी अंदर आग लखी है इस आग में जलकर ही बुझेगी ऐसी प्यार जगी है जूशु बड़त ता पाहर ये पानी अंदर आग लखी है इस आग में जलकर ही बुझेगी ऐसी प्यार जगी है जूशु बड़त ता पाहर ये पानी अंदर आग लखी है जूशु बड़त ता पाहर जाग लखी है इस बुम्ड में ही ये मेरे दिन के नहीं आदू चले है धिन धिन परसता बाहर ये पानी अंदर राद लगे है हुआएँ चले है अश्मार की, अश्मार की, काच दीस दिवार की ना जाने कब हम, तुम मिलगे कब, ये दिवा किरे है जिन जिन पर रता, बाहर ये पादी, अंदर आद लगे है अब दूर हम जा सकते नहीं अब दूर हम जा सकते नहीं अब क्या करें, क्या ना करें, मुश्च तुम्या आद लगी है इस आग में जन कडर ही बुझेगी आग में जन कडर ही पुझेगी अजी प्या सकी है जिन जिन पर रता, पाहर के पादी, अंदर आद लगे है आग में जोती बल रही हूँ जोती? जोती, जोती, बेटी कैसे है तू? मैं अच्छी हूँ, तुम तो ठीक हो ना जादी मा? तेरे बगर में कैसे ठीक रह सकती हूँ, बेटी? तुम मुझे छोड़कर क्यों चली गई? मैं कहा गई? बड़ा मुझे आल ले आया दादी मा, तुमसे मिलने को बहुत चीचाता है लेकिन क्या करूँ? अच्छा, वो तो ठीक है, पिंकी लेकिन तुने होमबग तो कर लिया ना? होमबग? यह क्या कर रहे तू? ओफो, बुद्धु कहींगी तेरे दिमाग में तो भुसा बरा हुआ है तुरे सब कुछ बताना चाहिए क्या? अपने आप नहीं समझ सकती? ओ, वो शनी आ गए क्या? ठीके ठीके, कल इसी वक्त फोन करना मुझा नहीं मानना, मुझा नहीं मानना दादी मा मेरे लिए तुक्य होंगी इसी लिए मैंने वोन किया था जोती प्र॑ Hazi यह सब मेरी वजह से क्या यह सब मेरे वजह से होग न consig आप हो, जन कि नास कैसे हो, चाहिए मैं रहा था इक लक यह खम यह किसलिए किसलिए सुब दुम्हों ज़्ले भर्रमी मातल करादा यूसी का ही नाम है ओ धन्यवाद साथ धन्यवाद उस घर में तुम्हे अभी और मातम कराने है अरे बोलिये साब बोलिये प्रिया ने अपना ब्यान बदने से इंकार कर दिया है और कमभग सुनिल ने प्रिया को कहीं चुपा दिया है अब आप यू समझ लीजिए कि रवी के साथ साथ सुनल भी मेरा दुश्मन हो गया है उस घर में एक दो मातम तो क्या मैं सारे घर कोई शम्चान बना दूगा ताकि आपके सीने में सुलकती हुई इंतकाम की आग धंडी हो जखे अच्छा भई चलता हूँ अरे रुको जानकिदस मेरा हिस्सा तो देते जाओ कौन सा हिस्सा अरे ये धंडा तो मैंने तुम्हें दिलवाया था ना एक लाग रुपे में से पचास हदर मुझे मिलने चाहिए आज तेरी इतनी जुरत कि तु मुझसे अपना हिस्सा मांग र अगर मघरमच और मेंड़क एक हाट में रहने भी लगें तो मेंड़की नसल नी बदल जाती और अगर अपना पदम फूला कर मघरमच बनना चाहे तो फटकर मर जाता है इसलिए अपने उकात में रहना सिक तो तुम मेरा हिस्सा नी दो गया हां देता हूं ये ले ये सौर ऐसे पर शरापती संगी और है आईशकर वाही ना कि जाता है इंस्पेक्टर साब मेरा अंसाफ कीजिए मेरा परिवाद तबहा होने से बचा लिजिए मुझे बचा लिजिए इस बचारे की लाडली बेटी पर भी कफ़ता जमा लिया कौन सी बेटी चोती बच्पन से हमारे घर में पली है पली होगी लेकिन शाहिद आपको यह नहीं कि एक कतल के जुर में शार्दा साथ साल तक जेल में थी और जेली में शार्दा ने जोती को जनम दिया और यह रहा जेलर का सर्टिफिकेट आप खामोश क्यों हैं इसलिए कि इस केस में गुनेगार आपके भाई है और आप अपने भाई के खिलाफ कारवाई नहीं करना है क्या बात कर रहे हो जनकी दास मैं इंस्पेक्टर सुनील को अच्छी तरह से जानता हूँ जब यह वर्दी में होते हैं तो किसी रिष्टे नात्य को नहीं पहचानते हैं देखिए इंस्पेक्टर साथ क्यूंकि यह यूरिस्टिक्शिन आपके अंडर है इसलिए हम यह कंप्रेल लिखाने भी आपके पास आए लेकिन अगर किसी वज़े से अपने भाई पर एक्शन लेते विए आपको जिजब महसूस होती है तो हम यह केस हार इसके पास ले जा आपको अभी मेर्सा चलना होगा माची ने बुलाया है नहीं आपको नारी नकेतिन चलना होगा चांड किदास ने दावा किया है कि आप उसकी बीवी है जब तक इस बात का फैसला नहीं हो जाता आपको वही रहना होगा इंस्पेक्रे साथ अच्ली बात भूली के मेरी बीटी के बारे में जब से बागा हूँ जब से बेबी पैता हुए है एक बार भी मैंने उससे अपनी गौन में ने किला है बड़सा सा उससे अप्लसीने से लगाने के लिए तड़व रहा हूं मैं इस पूचिए मेरी ननी जलील, निकल से यहां से, और नम मैं तुझे जाओ जालेगी जोड़ा मुझे, रुख जाओ इन्हे, ले जाओ इन्हे, नहीं, मैं नहीं जाओंगी मैं रेवे से पूछे बिना, इस घर के चाओंकर सबाहर कदम नहीं रखोंगी आपको मेसा चलना पड़ेगा, रुख जा, छोड़ जो इन्हें, इन्हें यहां से कोई नहीं ले जा सकता, मेरे पास इनके नाम का वारंट है, लेकिन मेरे घर के अंदर किसकी परमिशन से आए, सच वारंट है तुम्हारे पास, जिसको ग्रिफतार करना हो, उस तक पहुंचन से जादा सीरिस केस होता है, नाजायज शाटीका, तुम्हें किसी के घर की इजद को बर बाद करने का कोई हाग नहीं, तुम्हे ज्यादा हमारे घर की इजद को और कॉन बर बर्बाद कर सक्ता है, आज सारा शहर हमारे नाम पर ठूक रहा है, और इस सब की वज़ा तू खावश रो भीया, तुमने मा की मांग का सिंदूर पहुंचकर इसकी मांग में भर दिया है ये मुझे अपने खांदान की इज़त नहीं, बल्कि अपने मा के अर्मानों की जिन्दा लाश नजर आती है सुनील, ये तुम्हारी हवस याशी की वह मूरत है, जिसके लिए तुमने सारे घर को परबाद कर दिया एक इंस्पेक्टर पर हाथ उठाने का अन्जाम जानते हो, मुझे कानून सिखाता है खाँ खाँ बनाब रट परन, परमन ऑगेदों, चाल मेड़ाख। ω sonra चाल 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 शार्दा अबे, शरम नहीं आती है क्या जर्व शरम शाला एक तो पकेट भी नहीं लाए यार शरम शर्म शर्म चैनल शर्म श्लदों व मलता रहां शार्ची अहां अबने शहांब हो जाँ। बिल्कुल बिल्कुल हो जाए अब दो नहीं दस दस बहुत भूग लगए है कहां डालोगे जालोगे मतला पेट बना लेगा है इस अब किसे खाना है कि अधिक मतला कुटे की तरह खाते हैं कितना पुछा हुआ विशाओ अरे दुखाने के तीम खाना एक पूटी कोड़ी नहीं दूंगा नहीं तरह पूर गया साथ डिसंबर की वा भयानक राद लोका में मर्ड़र अर्जूरदार चीख और मशीन गन की तरह हसने वाला एक महानी युग पुरुष सेंटरल बैंक के सेफ दिपॉजिट से भाग गया जूट बलता है चल नहीं जूटे चाहा जूट बलता है यह बिलकु छही है अब हो मशीन गन नाम निया है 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 तुमारी प्लेट जोने की जगा कहा है हुआ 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 है कि अंदर जाने का कमीशन कमीशन नहीं परमीशन नहीं है यह कैसे अन्याय है अवल्दार साथ अपनी पतने की बिमारी दूर करने के लिए माता भगवती के मंदर से पूजा करका आया हूँ आपके लिए परसाथ भी लाया हूँ जड़ा देखते लो विए यह रिश्वत नहीं है यह मरीश के लिए हौरलेस खरीदने के लिए पैसी है यह हौरलेस अ साज अब हैसले रही बता दीतिक न बे एक नहीं देखा है देखिना वैश्य करने लिए șipea इसन नहीं देजिए कि तुम जल्दी से अच्छी हो जाओ फिर कानूनी तौर पर कोट में आकर मेरी बेटी को मेरे हावाले करतो अच्छी ची राम की पूजा करने वाले इस देश में पत्नी को अपने पती परमेश्वर के साथ इस तरह से बाद में करने जाए चले जए यहां से अर्सेट आप शानती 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 खुशा मत करो तुम कहती हो तो मैं चला जाता हूं लेकन अगर तुमने अदालत में यह कि वह मेरी बेटी है और रवी तुम्हारे साथ जबरदस्ती शादी करने की धंकी दे रहा है तो स्कूल के पगल वाले शम्शान में तुम्हारी बेटी की लिए मैं चलता हूं है अगरे नाकस और लेक्स बिला देना तुम्हारी बच्ची की लाश के छोड़े चोड़े मिलेंगे जोती जोटी जोटी मेरी बेटी मेरी बेटी जोटी बेटी बेटी है तू? तादी, मैं अच्छी नहीं हूँ दादी मुझे तुमारी बहुत यादाती है मुझे भी तेरी बहुत यादाती है मैं तेरे बगेजी नहीं सकती लेकिन बाला मुझे पिर से अपने कह ले जाएगा मैं तुझे ऐसी जगे चुपाँगे वहाँ से तुझे कोई नहीं जुन पाएगा मिस्टर जानकिदास आप अदालत से क्या तेना चाहते है जच साब आज तक मैं चीक चीक कर कहता रहा हूं किशार्दा मेरे बेवी है और जोती मेरे बेटी है लेकिन किसी ने मेरे कोई फरयादें सुने इसले मैं आपकी शरंग मैं आया हूं मुझे मेरे बेवी और बच्ची वापिस दिला देजे मुझे मेरे बेवी मुझे मेरे बेवी शार्दा देवी हाजिर हो पुलिस की इतला के मताबिक शार्दा देवी पुलिस का सड़ी से भाग गई है इसी ने मेरी बीवी को गाइब किया है यह दोके बास है मकारा जट साब जब तक इस केस की एहम कवाद चारदा देवी कोट में पेश नहीं की जाती है जब तक के लिए इस केस की कारवाई गुलत भी की जाती है है अज़े चाहिए आपका निम चाहिए थी और आपका रवल्वर लिगर फारं दिलीगी हम हेलो माई संग्राम बोल रहो जिस शारदा के लिए तुम परेशान होगे वो मेरे पास है शाब बास संग्राम पाडी नाकिस शारदा को फॉरण मेरे पस लेकर आओ ऐसे नहीं होगा जानकिदास बहुत दिनों तक तुमने मुझसे गुलामी करवाली अब तुम्हारे और मेरे बीच में सौदेबाजी होगी तुम्हें शारदा तभी मिलेगी जब तुम मुझे दस लाक रुपया दोगे क्या दस लाक दस लाक नए खुटते तुझे मौत दूगा मौत? ओहो एक घंटे के अंदर अंदर दस लाक रुपया लेकर प्री एसेस कलब में पहुंचाना वरना शारदा को मैं रभी के हवाले कर दूगा समझे? यह लो और जा मैं आपका दस लाक रुपया और शारदा दोनों लेकर आऊंगा मैं उस कमीने को बता दूगा कि आम चाहे जितना भी बड़ा भले पेड की डाली के निचे रहता है यह लो खाना लाला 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 दोन्डो, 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 दोन्डो इधर उदर यहां वहां, धुन्डो घऺ नवढ़ करता है कभी न बात हो जिसे धूंदते हो, कुसे मुलापाते हो, कि तो धूंदो, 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 कर दो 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 क्युवमी दिसवेः क्युवमी दिल परभर साथ हागी हुआ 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 हु कर दो कर दो किसमी गली लग जाओ ना एहा वह जीवा जाए नजरलबो जाहा जाहि नजर वह जाहा ज़ो जोदो, जोदो, जोदो तूर्णा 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 बेखलब शारदा कहा है वहाँ है हुआ मेरी जान मुझसे बचकर भागना चाहती थी फाड़ी नाकिस फाड़ी नाकिस संग्राम तूम मेरे इशार्दा को मेरे हावाले कर रहे हो तुमारा बहुत बहुत शुकरिया जऑनकिदास मुझे तुमारा शुकरिया नहीं रुपया चै़िया और भाजिगे तू लेकर आया हूँ यह दखो के हाभ हाभ ब scholar हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है कर दो हुआ हो खुआ हुआ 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 है लगर दोरी तर दो है यह वर्वर तुम्हारा है लेकिन इसे मैच रहा कर लाई थी उसका मीनित जान की दास को मातने के लिए क्योंकि उसने मेरी जिंदकी में जहर घोल दिया था लेकिन मेरी बतकिस्मत यह हुई कि उस तक पहुंचने से पहले मैं इसके हाथों में बढ़ गए आज उन्हें इसने जान की दास से मेरा सौधा करना चाहा दोनों में जगड़ा हुआ और जान की दास ने इसका खून कर दिया जूटी कहानिया बनाने में तो तुम बहुत हुश्यार हो अबलदार बेज़ में सच कह रही हूँ यह निंदोश है यहोंने खून नहीं किया अज जाएए आखिर इस औरत ने तुम्हें वकील से कातिल बना ही दिया आजी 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 कौन तुम्हाजी क्यों आए है यहां अब इस घर में कौन सी खुशी बागी रह गई है जिसे तू लूटने आई है तेरी वज़े से जाम लक्षमन जैसे भाईयों के बीच नफरत की दीवार करी होगे तेरी वज़े से मेरे मां का सिंदूर मिठ गया अब और क्या बदला लेने आए है तो इस चौकट पर जली जा जली जा याँसे नहीं माजी आपके छोटे बेटे सुनी ने प्रेवी को खुन की इल्जाम में गिस तर कर लिया है क्या जून उन्हें नहीं किया है माजी ओ तो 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 अपना रोना लेकर यहां चली आई बेती यह सब मैं क्या सुन रहे हूं हाँ मा भाया ने इस जली लौरत के लिए एक गुंडे का खुन कर दिया नहीं यह जूत है यह इल्जाम है उन पर बेगुना है मा मैंने भेया को रंगे हाथों पकड़ा है और सारे सुबूत उनके खिलाफ है मैं कितना बदकिसमत इंसान हूं कि मुझे अपने भाई के हाथों में हदकड़ी पहनानी पड़ी और अपनी फरस की खातिर उन अपासी के तकते तक पहुंचाना पड़ेगा इस सारी मुसीबत की जड़ यह औरत है मा यह औरत है कि अवरत नहीं अवरत की नाम पर एक कलंख है अपासी के होते हुए दूसरे मर्द को फसाना एक बचलन अवरत ही कर सकती है तुम मकार हो कुल्टा हो मैं माजी ऐसे बत कहिए मेरे माथे पर बच्णामी का कोई कलग नहीं है और आपका बेटा मुझरिम नहीं है हमने कोई पाप नहीं किया है आज देख हमने आपसे एक राज चुपाए रखा उसके लिए आप सब हमसे नफरत करने लगें आज में वो राज बताती हूँ जब आपका बेटा नागपूर में लाओ पड़ रहा था मैं भी वहीं पड़ रहे थी वहां हम दोनों की दोस्ती हुई और वो दोस्ती धीरे धीरे प्यार में बतल गए और फिर हमारे मन ही नहीं थन भी मिल गए जब रवी को ये मालुम पड़ा कि मैं मा बनने वाली हूँ तो उन्होंने कहा कि वो मुझसे फारण शादी कर लेंगे लेकिन मेरे भाई ने साफ इंकार कर दिया और कहा कि उसने मेरी पढ़ाई के लिए पचास हजार रुपे कर्स लिये हैं जब तक वो कर्स नहीं चुका दिया जाता हमारी शादी नहीं हो सकती रवी ने वो कर्स चुकाने का वाता कर दिया मुझे हत्यानी की नियत से जानकी दास ने मेरी पढ़ाई के लिए वो रुपे कर्स में दिये थे वो रुपे वसुल करने के लिए जानकी दास पंचायत लेकर मेरे घर पर आ गया पंचय इतने फैसला किया कि सोंभार को चार बजे तक अगर जान की दस का रुपिया ना लोटाया गया तो मुझे जान की दस से शाधी करनी पड़ेगी सोंभार को मैं अभी के आने की राह देख रहे थी लेकिन पूल के नीचे लेकिन अभी तुम्हारे भाई ने कहा है यूसर तुम्हे दोका दे दिए इसका मतलब जो कभी नहीं आएगा इसलिए अब तुम्हें जान की दास दे शाधी करनी बड़ेगी मैं यह शाधी हर्गिस नहीं कर सकती यह शाधी कभी नहीं हो सकती करशा नहीं हो जकती बहुत हो चुकी तेरी मनमानी, अब गाहँ वालय और पंचा yeज तेरी चिकनी चुपडी बातों में नहीं आनने वाल मैं चिकनी चुपडी बाते नहीं कर रहे हूं मैं मजबूर हो, मैं यह शाधी इसलिए नहीं कर सकती कमा मैं और रेवी प्यार में बहुत आगे बढ़ चुकी मैं इसके बैचे के माँ बनने वाली हूँ सुना आपने कॉलेज में पढ़कर कानियां भी लिखनी शुरू कर दी जूट बोल रही है मकार यह सब इसका त्रिया चाहित रहे अरियो बनका तेरा नातक ने जाए से शादी के तयारी शुरू करों नहीं नहीं भाया मैं शादी नहीं कर सकती नहीं चुर्द मुझे चुर्द मुझे चुर्द मुझे चुर्द मुझे नहीं चुर्द मुझे नहीं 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 रहे शादी नहीं कर सकती कि अगई है जो धर शुटा नहीं है ना इसलिए तुम दूआ चखाई के लिए आँ गई यह लो यह क्या मुझे तो 30,000 रुपे चाहिए 25,000 रुपे अपनी बेहन से शादी कराने के लिए और 5,000 उन गुंडों को देने के लिए जिनने रवी को मारा बाड़ी नाकिस जब रवी को मार कर खाई में फेंड दिया था तो उसके 50,000 रुपे तुम्ही नेकार कहते है ना उन रुपेयों से तुम्हारा कोई संबन नहीं है तुम अपना हिसाब चुकता करो अरे भड़कते क्यों हो सालेटाब तुम कल सुबह आगे अपने किसदार पर ले जाना देखो, मेरा मून मत खराब करो मुझे स्वाखराद मनाने दो चलो, तरवाज को खुलो खुलता है अभी खुलता है तुम लोगों मिलक, रवी को माझ चला मैं तुम लोगोंको बिनदा गही चोड़गी मैं बिनदा गही चोड़गी बिना गही चोड़गी है कापट sentence कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अगर वह पुली सेशन पहुंच गई ना तो हम सब फासी पर लतक जाएंगे मैं तो करती हूं वह जालो उसक जाओ चल्दी आज़ा बाद आज़ा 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 जिल्दा नहीं चोड़ूगा तुछी जिल्दा प्राऊ चुपी मुल्दिमा शार्दा देवी ने अपने जुर्म का इक्बाल कर लिया है लेहाजा अधालत के लिए शक की कोई गुंजाइस बाकी नहीं इसलिए मक्तूल चंदू के कटल के जुर्म में यह अधालत इंडियन पीरियल कोड की दफा तीन सो चार एक के तहद शार्दा देवी को साथ साल की सजा बामशक्कत सुनाती है नए शार्दा ने शार्दा ने ऐसा क्यों किया मैंने जो कुछ भी किया इसमें हम सब की भलाई हैं सब की भलाई के लिए हमिजद तुभी क्यों दाख करती रहती हो यह त्याग नहीं है और क्या है कतल मैंने किया है और सजा तुम काट रही हो यह सजा नहीं है रवे एक तरह से भगवान का बर्दान बन गया है मेरे लिए लेकिन यह मेरे लिए शिराफ है मैं किसी भी किमत पर तुम्हें जेल में नहीं रहने तूँगा ऐसा मत कहो रहे जरा थंदे दिमाग से सोचो सारे दुनिया में मेरा कौन है तुम्हारे सिवा तुम जेल चलेगे और में बाहरे रहें तुम मुझे जानकी दासे कौन बचाएगा और अपनी पच्चे के लिए कहां कहां और कब तक उससे भागती रहोंगी वो मेरा पीछा नहीं चुड़ेगा और जब भी मैं उसे मिल जाओंगी वो अपनी मन मानी करने से बात नहीं आएगा और तब एक मा क्या आप दो लुट जाएगी यह सब तुम्हारा वहम अशार्दा साही सचाही जानकर आप लोग मुझे स्विकार ना करें इसी दर से उन्होंने आपसे छूट बोला मेरे बेडी जोती को आनाथ खेक कर उन्होंने आपके पास लाकर रख दिया ताकि उसे मा के मंता मिल जाए लेकिन मेरी बत किस पती देखिए एक तरफ पती को खोड़े हूँ और दूसरी तरफ मेरे बेटी जोती को किसीने अगवा कर लिया मुझे माफ करतो भावी मैंने आपको भहिया को गलत समझा मैं बादा करता हूँ कि जिन हाथों से मैंने भहिया को हतकरी पैनाई है मैं उन्हीं हाथों से वह पढ़ितोड़कर भहिया को सही सलामत खर लांगा रो मत बहु जोती को मैंने चुपा के रखा है क्या पच्वाजी हाँ बहु जल बेटा रामलाल रामलाल? रामलाल? क्या हुआ? जोटी कहा है? जोटी कहा है? जोटी बीबी को जबर्दर्टी उठाकर ले गए चाल! जोटा मुझे! जोटा मुझे! जोटा मुझे! जोटा मुझे! जोटा मुझे! जोटा मुझे? लक्ष्मी समीन पर? पकड़ लिया! कहां भागता है? नोट बादार में चलता है जमेंगे धूड़ी चलता ज़या जाखता लुदा लगा ये ये क्या वरा? पिलोटा कॉ मुझे लकरा है अपने बाप को पुल समझ रहागा का? खोष्ष्र को कौंभवा को मुझे को पूझता है कि तेरी जैसी मूच लगा के खोड़ी देरे क्या वासते तेली रहं बनके तेरा कवाड़ा कड़ डालूंगा अरे ने ने तेरे भाई की तेरे जैसे सडीयल को कॉन भाई बनाएगा जाते उचारेगा फोड डालूंगा प्रिया करवाने के लिए मुझसे पांच लाक हफाई डगा चुके हो अब भी हाथ पे हाथ रखकर खड़े हो अरे जब मेरे बिड़े जेल्टी कोटरी में सड़ सड़ के मर्दे का तब हिलोगे यहांसे आज शेक्शन्स कोट के फैसले के खलाब हाई कोट में अपील करने का आखरी दिन है जाते क्यों नहीं जा आपील करो आप बिला वजह मुझे पर चिला रहें किस बल्बूते पर अपील करो ना कोई गवाह है ना सबूत और आप आप प्रिया का बयान भी ना बदलवा छलो इस कारेशव देंग दृट रहें जो चलो इसकन पर दस्तखत कर दो लेकिन मैं आपके बेटे से शादियं नहीं करूंगी ठीक है लेकिन तुम है ब्रकेस में ब्रचला के वक्त फैसले नहीं ता लेकिन तेजा तो वहां था हाथ था लेकिन तुम जही कोगी कि वह वहां नहीं था तुम्हे पहचानने में गलती हो गई कहीं मर्डर केस में पोलिस उल्टा मुझे ना फसा ले घबराव रही ऐसा कुछ नहीं होगा क्यों नहीं होगा संग्राम को मारा आपने और पुलिस में रवी को गिरिफतार कर लिया संग्राम को मैंने नहीं मारा था संग्राम को तो जान की दास ने मारा था जानकीडास नहीं? हाँ मैंने आपने? हाँ मैंने जो मेरा दुष्धमन हो जाता उसकी जान की खहने नहीं रहती मेरा नाम जानकीडास है क्या नाम आपका? जानकीडास साले संग्राम ने मुझщее 10 लाक रॉपराइड़ने के लिए इसलिए ने रभी की पिसूल से उसे मा डला और खूंका रवी पर लग गया अखो तुम क्यों डर रही हो अरे तुम तो हमारा साहि दे रही हो चलो दुस्तों करतों चलो श्लुजजशकर चलो करना देखती क्या है मेरा बगी चाव वह वकील रड़ी किशंचंजी अब तेजा बच जाएगा ऐसी ठोस अपी लिखी है जो मन्जूर भी होगी और केस की पहली तारीख को तेजा बाइज़त रहा भी कर दिया जाएगा ड़ी ड़ी मैं आ गया क्या तुम यह कैसे रे मैं जेल तोड़ कर भागाय किशंचंजी अब आपके बेटे को कोई नहीं बचा सकता है अगर मेरा बेटा नहीं बचा तो मैं तुम्हें भी जिन्दा नहीं छोड़ूगा कि अगर तुम तो एसे तुरप रहे जैसे किसी ने तुम्हारा दिल निकाल लिया हो और तुम हुश इसलिए हो कि तुम यह नहीं जानते कि तुम्हारा कलेजा हम निकाल लाए है चियोती को जन्दा वापस चाहते हो तो ठीक एक बजे को लेकर जंता मिल्वें पहुंच जाना संझे क्वब कमीना जानकिदासि जोटी का उठा कर ले गया होगा रवीज साफ रवीज साफ काहा है वो मैंने जानकिदास को जोटी को रतर नेगर शुचाइटी में ले जाते हूँ दिखा उसने वह किसी फिल्लीी पेश स्वा रखा उसको इमारीशान क्या होते हैं कि यह दाला वकले, वकला एंँ वार्फ। वकले! वकला वकल ॉ हे वकल – वपनो कर रहे हैं नंडरबां दिप्राथ नंगर है तुझा रहा देख सकते हैं कर दो कर दो फो है कहान नारी फश्ला ब NOT फश्ला बंद ठामु घरी तुम बिन मेरे मन का मंदे विष्णा को बिन दा मुरारी चब चब कीर परीपतों थे तब सब तुम्हाई भनशा चब चब कीर परीपतों थे तब सुम्हाई भनशा तुम्हाई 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 भनशा कर दो इस ओन नीड़ी यहांद प्रीthis कर दो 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 कर Let's go! किशंचाण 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 आओ कैसेट लाए यह रहा तुमारा कसट तुहारी जयोती कैसेट फैंको लो तकड़ अपनी जयोती यह क्या यह तो पुतला है पुतला नहीं तो असली जयोती तुमारे आवाले कर दूगा मुझे क्या इतना प्रकु समझते हो मैं क्या यह नहीं जानता है के कैसेट के अजारों डूपलिकेट कैसेट बनाए जा सकते है किशिंचंद तुम आग से खेल रहे हो चल जाओगे वाँ हमारी बात हमी से अरे बर्खुरदार हम यहां आग में जलने के लिए नहीं आएं बलके आग को बुजाने के लिए आएं हमने तुम्हें इस मिल में इसलिए बुलाया है ताके हम तुम्हारी लाश को इसी मिल के अंदर दफना सके है है जिंदा नहीं छोड़ने चाले को खाथम कर दरो हाँ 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 करुजी जा जा गलागाजा वी कि एलो पॉप एिल of ही ताट कि एलो आलो प्हा एंगाजए एलो एक पांट एलो ऑंग्त Living एलो खबाज एलो एलो टॉप एलो इदर लाख, इदर लाख, किसी में दफागतायाद के रुस्तार करनूंगा अपाइँ माधी मुंबई पुलिट, जाए मुंबई डेवी बोल ने में वे जाए बी बीज खुलिए झाल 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 पुलिए थाल में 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 हुँ में टेली राम टेली राम के सिंसापका चमचा तुम्हों का दोस्ट चमीली राम उदेगो कर दो कि अप्सेकर करें अच्छाण अच्छाण था मुझे परक्टिस करा था मेरे वैसट इंडीज में सेलेक्षिन होगा थे बहुत क्वेसट यादो में वैसट इंडीज जा रहा हूं तुझेजचाम होना हाँ मैं तेली रहा हूँ, क्यों आपको तेल की बद्बूनी आ रहे हूँ हाली नाकस जाकस हाँ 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 आपकार दो, अजार डीज़, ऐसा देड़, आपकार निए गार Здरी जीए भाहर को आपकार को वे अजिए जार निए, हमगा, आपकार अपकार देड़! वाद आपके बेटे को ना बचाया तो आप मेरी जान ले लेंगे इसलिए अपनी जान बचाने के लिए मुझे आपको गरिफतार करवाना पड़ा ले जाए इन दोनों को अधर आपको गरिफतार करना तो रहे हैं अधर आपको अधर ने पर आपको अधर आपको अधर मिलता है ने अबे अधर निया ठीक नहीं कम सब्सक्राइब अच्या मेरी बाद सुन तो एकाम कर तो जयल में जाके ना चकी पिस्ते वर राम करते रहे ना और मैं तरे मालक अपना पना करता रहूंगा इसको रहे कि यहां बोत फांदे बाद आज आज जागा चले आपने मुझे बताया ने लेकिन फ्रेव मुझे मुझे मालम पड़ गया कि आप मेरे डैडी है डैडी आपको चोटो नी आई ना नहीं बेटे